फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे tamatarkichatni बिना मिक्सी के, बिना सिलबट्टे की। कैसे? तो चलिए देख लेते हैं ऐसे। पहले ही देखिए चमचमाती हुई tamatarkichatni, आहा हा, मुँह में पानी आ गया। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे अपनी बचाई हुई पूंजी इस टमाटर को ख़रीदने में लगा दी है, क्योंकि मुझे tamatarkichatni खाना था और टमाटर बहुत महँगे हैं, सभी को पता है। तो सबसे मैंने यहाँ पे पाँच टमाटर लिए थे, इसमें तीन टमाटर की मैं चटनी बनाऊँगी। तो इन्हें कट कर लेना है इस तरह से दो टुकड़ों में, बस बड़ा बड़ा सा कट करके मैंने रख लिया है। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है, इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। आप सरसों का भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं और इन टमाटरों को सिंपली इस तरह बिछा देना है फ्रेंड्स, और इसमें थोड़ी सी मिर्ची और लहसुन डाल देना है और हल्का इन्हें भूनना है ताकि ये टमाटर के छिलके हैं ना ये अलग हो जाए और मिर्ची लहसुन भी अच्छे से भून जाए। प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को पूरा ही देखना, छोटा सा ये गरीब का भला हो जाएगा, तो आपके यहाँ तो गरीब का भला हो जाएगा तो अच्छी बात है ना। तो प्लीज़ वीडियो को सपोर्ट करिएगा, छोटी सी वीडियो है, पूरा ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे देखिए ये टमाटर के छिलके निकाल लेना है इस तरह से, और इसको अब हम देखिए क्या करते हैं, तो थोड़ा सा इसमें मैं चाट मसाला डालूँगी और थोड़ा सा नमक डालूँगी। और इसे डालने के बाद यहाँ पे मैंने तो मैंने ये पाव भाजी वाला हथियार लिया है, यानी कि पोटैटो मैशर, इसी से अच्छे से मैश कर देंगे। यहाँ पे कुछ ही मिनटों में हमारी चटनी बनके तैयार हो जाएगी। सिंपली आप सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं, लेकिन इस तरह पीसेंगे ना तो हाथ में तीखा नहीं लगता, नहीं तो बाद में मिर्ची का बहुत जलन होता है बाद में सिलबट्टे पे पीसते हैं तो। तो इस तरह से मैंने ये देखिए हमारी चटनी तैयार हो गई है और इसका ये भुना हुआ चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चावल के साथ खाओ चाहे रोटी के साथ खाओ, बहुत ही टेस्टी लगती है। मैंने जब बनाया था घर में सबको बहुत पसंद आया था इस तरीके से। अब थोड़ा सा इस चटनी को हम इस तरह प्याज काट कर डाल देंगे छोटे टुकड़ों में और थोड़ी सी यहाँ पे धनिया डाल देंगे। हालांकि ये चटनी थोड़ी महंगी हो गई है लेकिन स्वाद के लिए चलता है। यहाँ पे देखिए चमचमाती हुई चटनी हमारी बनके तैयार हो गई। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और खाते पीते रहिएगा, सभी का दिल जीतते रहिए। Bye bye, thanks for watching. Har Har Mahadev दोस्तों, धन्यवाद।